हेलो स्टूडेंट्स, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर 12 का सेकंड है और मैंने इसके पहले 12 का फर्स्ट और इससे पहले जितने भी क्वेश्चन हैं मैंने बना करके प्लेलिस्ट में जो है रख दिया है। प्लेलिस्ट का नाम है डिफरेंशियल इक्वेशन क्लास ट्वेल्थ, तो उसमें जा कर के आप देख लीजिए अभी तक ना देखे हो तो, ताकि इस क्वेश्चन को समझने में आपको ज़्यादा दिक्कत ना पड़े। तो स्टूडेंट्स देखिए, इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, आज हम बहुत आसान तरीके से इसको सीखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दें। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को लगाते हैं, देखते हैं कैसे ये जो है बहुत कम समय में कैसे सॉल्व होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पर करना क्या है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन जो लिखा है ठीक है, यहाँ पर एक्स देखिए इधर मल्टीप्लाई में, इसको इधर लेके चले आओ, तो जब इधर आएगा तो ये हो जाएगा वाई बाई ई के पावर एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर a sine x plus b cos x तो है ही है। अब स्टूडेंट्स क्या करेंगे, अब इसको ऊपर लेके चले जाओ, तो जब ऊपर जाएगा तो ई देखिए ये जो प्लस का पावर है ई के ऊपर प्लस एक्स है, अब ऊपर जाएगा तो माइनस के एक्स हो गया, इंटू यहाँ पर क्या लिखा है स्टूडेंट्स, वाई लिखा है, equal to a sine x plus b cos x. ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम करेंगे क्या, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे। तो ये देखिए फंक्शन इंटू फंक्शन यहाँ पर बन रहा है स्टूडेंट्स, ठीक है, क्या बन रहा है, फंक्शन, फंक्शन इंटू फंक्शन। तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर दो, डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू किसके, एक्स के। तो स्टूडेंट्स ये क्या बन जाएगा, first function d by d x second function, second कौन है, वाई है, plus second function d by d x first function. First कौन है, देखिए ई के पावर माइनस का एक्स है। इधर स्टूडेंट्स क्या लिखोगे, a d upon d x sine x plus b d upon d x cos x. ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या करोगे, देखिए ई की पावर माइनस एक्स ये तो यही रहेगा, इसको लिखोगे तो d by by d x हो जाएगा, और प्लस स्टूडेंट्स इसका करोगे तो ये भी वही रहेगा। बस आपको मैंने एक चीज़ बताया कि कभी भी ई के पावर माइनस एक्स का अगर डिफ्रेंशिएशन करना हो तो क्या करेंगे, पहले तो यही लिखेंगे, उसके बाद एक्स का जो कोफिशिएंट है उसको आगे लिख देंगे। तो ये आगे लिखेंगे माइनस वन, भाई इसका कोफिशिएंट माइनस वन है ना आगे, तो माइनस वन आगे लिख दीजिए, बस काम खत्म हो गया इसका डिफ्रेंशिएशन। भाई देखिए ये आगे जब जाएगा माइनस तो माइनस और प्लस माइनस हो गया, ठीक है। उसके बाद इधर आ जाइए, ए लिखा है, साइन का क्या होता है डिफ्रेंशिएशन, कास एक्स होता है स्टूडेंट्स, ये फार्मूला ही है। कास का क्या होता है स्टूडेंट्स, माइनस का साइन, तो यहाँ पर माइनस साइन एक्स हो गया, ठीक है। अब क्या लिखेंगे, again अगेन, ठीक है, क्या करोगे अगेन भाई, डिफ्रेंसिएशन करोगे, डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू किसके, एक्स के। तो जब दोबारा हम इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे स्टूडेंट्स तो देखिए इसमें क्या होगा, फंक्शन इंटू फंक्शन यहाँ पर भी बनेगा। फर्स्ट फंक्शन ये है, सेकंड ये है। इधर देखिए फर्स्ट ये फंक्शन बन रहा है, सेकंड ये बन रहा है। तो चाहे तो यहाँ लिख दें हम, क्या लिखेंगे, फर्स्ट फंक्शन, इधर लिख देता हूँ फर्स्ट फंक्शन। तो इसमें फर्स्ट कौन है, ई के पावर माइनस एक्स, देखो ये फर्स्ट आपका है, सेकंड ये है, तो सेकंड के पहले d d upon d x लिखते हैं, तो सेकंड कौन है, d y by d x है कि नहीं, फिर प्लस सेकंड और d y by d x first. तो कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स, इसमें आप ध्यान दीजिएगा, जैसे पहला लिखा दूसरा प्लस लगा के इसी पलट दो, देखो जो बाद में था वो पहले हो गया, जो पहले था बाद में हो गया कि नहीं, ऐसे भी आप समझ सकते हो। जैसे यहाँ पर लिखा है, ठीक है, फर्स्ट सेकंड, तो आप चाहो तो देखिए आप लिखेंगे क्या, first d by d x, फिर ये लिखते हो, और फिर ये देखिए सेकंड है, सेकंड को यहाँ लिख दिया। अब इसी को स्टूडेंट्स क्या करोगे, पलट दोगे, जैसे बाद में d by by d x है तो इसको लिख दिया, और ये पहले था तो पीछे कर दिया, बाकी ये अपनी जगह पे है, ठीक है स्टूडेंट, तो ये हो गया। और इसी प्रकार से स्टूडेंट्स यहाँ पर चूंकि माइनस लिखा है तो पहले तो आप यहाँ पर माइनस लगा दीजिए, ठीक। अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट इसमें कौन है, वाई है, और सेकंड ई के पावर माइनस एक्स है। तो चलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर दिमाग लगाते हैं, फर्स्ट तो फर्स्ट तो वाई है, d upon d x second, second क्या है, ई के पावर माइनस एक्स है, फिर प्लस सेकंड और d upon d x first, first कौन है, वाई है कि नहीं, क्लियर हो गया नहीं हो गया। देखो वहां पर फर्स्ट सेकंड लगा दिया, फर्स्ट देखिए वाई लिखा, फिर d by by d x लिखा, फिर सेकंड लिख दिया, और फिर प्लस लगाया, फिर फर्स्ट लिखा, फिर सेकंड लिख दिया। और इसका स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए, इसका जब डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो स्टूडेंट्स चाहो तो आप इसका डायरेक्ट आप कर सकते हो। कैसे, देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर ए लिखा है, चलिए कोई बात नहीं है, ठीक। अब यहाँ पर स्टूडेंट देखिए कास का जब डिफ्रेंसिएशन करोगे तो माइनस का साइन होता है, तो यहाँ माइनस का एक्स हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। और यहाँ पर क्या लिखा है, बी लिखा है, माइनस बी। और जब हम साइन का करेंगे तो स्टूडेंट्स ये क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा। तो इसका देखे हमने इधर का डिफ्रेंसिएशन डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है। चाहो तो यहाँ पर पहले d by by d x लिख सकते थे, या आपको लगे कि नहीं अभी हमको डायरेक्ट नहीं करना चाहिए तो ना करो, कोई दिक्कत नहीं है। इधर भी आप लिख दीजिए, क्या लिखोगे, a d by by d x cos x minus b d upon d x sine x. देखो लिख दिया हमने। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब क्या होगा, ई की पावर क्या लिखा है, माइनस एक्स लिखा है, और जब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे d y by d x का तो d two y by d x two हो जाता है कि नहीं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, d y by d x है, ठीक, ई के पावर माइनस एक्स का जब करोगे तो स्टूडेंट्स मैंने बताया यही होगा, बस जो एक्स का कोफिशिएंट है वो आगे आ जाएगा। तो माइनस वन है ना, तो जब माइनस वन आगे आएगा तो ये प्लस चूँकि लिखा है तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, बस इतने अंतर है। ठीक है, उसके बाद ब्रैकेट को आप कर दीजिए, जब ब्रैकेट तोड़ देंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, फिर आपका माइनस हो गया वाई, क्या हो जाएगा माइनस वाई, और जब इसका करेंगे ई के पावर माइनस एक्स का, तो ई के पावर माइनस एक्स का ई के पावर माइनस एक्स ही रहेगा, बस ये जो एक्स का कोफिशिएंट है माइनस वन वो आगे आएगा, तो माइनस वन जब आगे आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा कि नहीं। फिर उसके बाद आ जाइए, देखिए इसके साथ इसका मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब प्लस का, तो माइनस और प्लस का जब मल्टीप्लाई होगा तो माइनस हो जाएगा। अब देखिए क्या हो जाएगा, ई की पावर माइनस एक्स तो यहाँ पर ही है, वाई का जब करोगे तो d y by d x हो गया। इधर क्या लिखा है ध्यान दीजिएगा, इधर ठीक है इक्वल में क्या लिखा है, ए लिखा है, कास का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, माइनस का साइन एक्स होता है, तो माइनस आगे लग गया। ठीक है, माइनस बी तो ही है, यहाँ साइन है तो इसका कास एक्स हो गया। तो स्टूडेंट्स एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, देखिए ये दोनों लाइक टर्म दिख रहा है, ई की पावर माइनस एक्स, इसमें भी ई की पावर माइनस एक्स है, d y by d x यहाँ भी है, d y by d x यहाँ भी है। तो स्टूडेंट्स हम इस चीज़ को हम क्या लिख सकते हैं, ई की power minus x d two y upon d x two और माइनस, चलो इन दोनों को ऐड कर लो, तो टू ई के power minus x d y by d x, और दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या लिखा है, प्लस ई के power minus x into y, ये लिखा है ना इसमें। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दोनों में दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है, माइनस कॉमन दिख रहा है, तो जब माइनस कॉमन ले लेंगे स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या बचेगा, साइन एक्स और प्लस बी कॉस एक्स, ठीक, यही बचेगा। और इसको डॉट डॉट वन बना लीजिए, और वन में देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर एक नंबर में देखिए क्या लिखा है, इसकी वैल्यू देखिए, इसकी वैल्यू क्या लिखा है, देखो ध्यान दीजिएगा, इसकी वैल्यू लिखा है इतने की जित, जितना देख रहे हो। ये एक काम और करो, इसमें एक काम हम क्या कर सकते हैं, पूरे पूरे क्वेश्चन में मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, ई के पावर एक्स से। अच्छा ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा कर देंगे, देखिए हमारे पास इतना तो यहाँ पर आ ही गया है, अगर हम क्या करें पूरे में ई के पावर ई के पावर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी आ जाएगा, तो जहाँ जहाँ मतलब रहेगा क्या, या मतलब ये रहेगा वहाँ पर, या ऐसा करो, ऐसा कुछ ना करो, अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो एक काम ये भी कर सकते हो, क्योंकि इतने की तो वैल्यू वहाँ पर दीने है, ठीक है, ये मैच ही कर रहा है, तो इसकी वैल्यू चलो रख देते हैं, तो इसको इधर लेके चले आएंगे तो क्या हो जाएगा, वाई बाई ई के पावर एक्स हो जाएगा कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ लिखेंगे ई के पावर माइनस एक्स D two y upon d x two minus two e के power minus x d y by d x और प्लस ई के पावर माइनस एक्स वाई, और यहाँ पर माइनस लिखा है तो माइनस लिख दिया। ये वैल्यू किसकी है, वाई अपॉन ई के पावर एक्स की वैल्यू है। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर लिखा नहीं है भाई, इतनी की वैल्यू चाहिए। तो इधर ये देखिए ई के पावर एक्स मल्टीप्लाई में है, जब इसको इधर ले जाएंगे वाई के साइड में तो वाई अपॉन ई के पावर एक्स हो जाएगा कि नहीं, और इसकी वैल्यू जो है उठा के यहाँ पर रख देंगे क्योंकि यहाँ पर दोनों वैल्यू मैच कर रहा है। ठीक है, आप एक काम करेंगे, इसको देखिए इधर डिवाइड में, इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो चलिए मल्टीप्लाई में कर देते हैं, तो सभी का मल्टीप्लाई में जाएगा ना ये। तो देखिए क्या हो जाएगा, ई के पावर माइनस एक्स इंटू ई के power x d two y upon d x two, फिर आ गया टू ई के पावर माइनस एक्स इंटू ई के power x d y by d x plus e के पावर माइनस एक्स है, और यहाँ पर क्या आएगा स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा, इधर इधर आ जाएगा ई के पावर यहाँ भी एक्स आएगा और वाई लिखा है स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या बचा, माइनस का वाई बचा कि नहीं, तो यहाँ पर आपने माइनस का वाई लिख दिया। ठीक है, इसको थोड़ा और इधर से बना देता हूँ, लिख देता हूँ माइनस, यहाँ पर है क्या था, यहाँ पर जैसे माइनस कॉमन लिया था ना इसमें से, तो यहाँ क्या बचा था, a sine x plus b cos x, यही बचा था ना स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स देखिए इसमें क्या होगा भाई, ये कैंसिल हो जाएगा ना भाई, देखिए ई के पावर एक्स है, ई के पावर माइनस एक्स है, तो क्या हो जाएगा, ई के पावर जीरो और ई के पावर जीरो की वैल्यू वन होती है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, सीधा सीधा लिखेंगे d two y upon d x two, ठीक है, minus two d y by d x. और सुनिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या आएगा, देखिए इस वाई को इधर लेके आएंगे तो, तो क्या हो जाएगा, ये तो मान लीजिए कि वन हो जाएगा, यहाँ वाई है, जब ये वाई आएगा तो वाई में वाई ऐड हो जाएगा, तो यहाँ टू वाई आ जाएगा कि नहीं, इक्वल टू जीरो। तो स्टूडेंट्स आपका ये आंसर हो गया। तो आप इसको जो है नोट कर लीजिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, इसमें कहीं पर भी आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो अगर ये वीडियो अच्छे समझ में आ गया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबा दें। और अब आइए जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये लिखा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोगों को करना क्या है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, केवल देखिए कह रहा है कि हमारे पास ये लिखा हुआ है, कह रहा है कि एक्स की किन किन वैल्यू पर, इसके सभी वैल्यू पर क्या पूछ रहा है, डिफरेंशियल इक्वेशन पूछ रहा है। तो स्टूडेंट्स आप कुछ नहीं करोगे, वही सेम वर्क करोगे। आप इसका चलो डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं, तो क्या लिखेंगे, डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू क्या लिखेंगे, एक्स लिखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब ये क्या हो जाएगा, देखिए d y by d x हो गया, इसका जब करोगे तो टू आगे आ जाएगा और यहाँ पर के है, और देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ लिखना चाहो तो लिख लो पहले तभी करो। तो यहाँ के कांस्टेंट इसको बाहर कर दिया, d upon d x x minus k की पावर टू। स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या आ जाएगा, d y by d x और ये टू आगे आ जाएगा तो हो जाएगा टू के और एक्स माइनस के की पावर कितना हो जाएगा, भाई ध्यान दीजिएगा, जैसे टू था तो यहाँ वन हो जाएगा और d upon d x x minus k हो गया। ठीक है, दूसरी चीज़ यहाँ पर देखिए d y by d x equal to two k x minus k और एक्स का करेंगे तो वन आएगा और के का करेंगे तो जीरो आएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए क्या होगा, d y by d x equal to two k और एक्स माइनस के आ जाएगा। ठीक, तो अब यहाँ पर ये क्या हो गया, ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसके पश्चात आपको करना क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। तो अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट काम क्या होगा, नेक्स्ट काम ये होगा कि यहाँ लिखेंगे, जहाँ वन में टू से कर दो, जहाँ टू से वन में कर दो, बल्कि यहाँ लिख दो फ्रॉम वन एंड टू, एक और दो से। तो मैं क्या कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो है d y by d x है, इसमें जो है देखिए इससे डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक, मतलब लेफ्ट को लेफ्ट से डिवाइड कर रहा हूँ और राइट को चल रहा हूँ राइट से। तो राइट क्या है इसमें टू के और ब्रैकेट में क्या है एक्स माइनस के है, और इधर क्या लिखा है स्टूडेंट्स देखो जरा, यहाँ लिखा है के और यहाँ पर लिखा है एक्स माइनस के का स्क्वायर लिखा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जब इसको हम कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा, d y by d x, ठीक है, अपॉन वाई इक्वल टू, यहाँ पर देखिए क्या जाएगा, यहाँ के से के कैंसिल, ऊपर बचा टू, नीचे बचा एक्स माइनस के बचा। ठीक, क्लियर हो गया होगा। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे इसका, जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इसमें कर दो, इसका इसमें कर दो, तो d y by d x into x minus k, ठीक है स्टूडेंट्स, इक्वल ये हो जाएगा टू वाई। ठीक है, अब यहाँ पर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे इसका, तो x d y by d x minus k, और यहाँ पर क्या जाएगा देखिए students, d y by d x equal to two y. तो अब इसको इधर, इसको इधर लेके चले आओ, तो x d y by d x है और minus two y equal to k d y by d x हो गया। ठीक है, अब इधर ये मल्टीप्लाई में है d y by d x, इसको इधर लेके चले आओ, तो क्या है x d y by d x minus two y, और अपॉन में क्या जा रहा है, अपॉन में d y by d x चला गया। तो स्टूडेंट्स ये किसकी वैल्यू निकल के आई, के की वैल्यू। अब इस वैल्यू को कहाँ रखेंगे, इक्वेशन नंबर टू में रख देते हैं। तो जब टू में रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या लिखा है, d y by d x equal to टू और के की जगह ये वैल्यू रख देंगे हम। क्या है के की वैल्यू? के की वैल्यू लिखा है x d y by d x minus two y, और क्या लिखा है बस, और अपान में, अपान में लिखा है d y by d x. ठीक, ये तो हो गया के की वैल्यू। ठीक है, टू के बाद इसके बाद लिखा है एक्स माइनस के, तो एक्स की जगह तो एक्स ही रहेगा और माइनस के, माइनस के की जगह तो ये वैल्यू रख देंगे यहाँ पर माइनस के की जगह, तो के की जगह यहाँ पर आ गया, देखिए ध्यान दीजिएगा, ये वैल्यू रखेंगे तो एक्स डी, यहाँ पर ब्रेकर लगा दीजिए पहले, क्या है d y by d x minus two y, और इसके अपान में क्या आ जा रहा है d y by d x, कि नहीं हो गया। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर पहले यहाँ पर देखिए इसको क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, माने इसको पहले फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे पहले, तो d y by d x तो ही है, यहाँ टू लिखा है, x d y by d x minus two y, और अपॉन में देखिए क्या है students, d y by d x है। अब यहाँ पर देखिए इसका मल्टीप्लाई किसमें जाएगा, इसमें जाएगा, तो क्या हो जाएगा x d y by d x minus x d y by d x, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा टू वाई, कि नहीं स्टूडेंट्स, और इसके पूरे का पान क्या हो जाएगा d y by d x. ठीक है स्टूडेंट्स, अब स्टूडेंट्स इसको सबको इधर लेके चले आओ, तो क्या आएगा d y by d x, ये इधर जब आएगा तो ये भी इंटू में आ जाएगा, d y by d x, ये इधर आएगा ये भी इंटू हो जाएगा, d y by d x, इधर क्या बचा टू है। ठीक है, यहाँ x d y by d x minus two y. ठीक है स्टूडेंट, और ये दोनों सेम था तो कट गया, तो यहाँ क्या बचा टू वाई के लिए बचा। ठीक, अब ये कितना हो जाएगा d y by d x का होल क्यूब बन गया, और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा टू टू जा फोर, फोर वाई, और यहाँ x d y by d x minus two y बचा, कि नहीं। अब स्टूडेंट्स देखिए क्या हो जाएगा, यही d y by d x का होल क्यूब, और ये इसको तोड़ दीजिए तो फोर एक्स वाई हो गया, कि नहीं, और d y by d x, कि नहीं, और फोर टू जा eight minus eight y square हो जाएगा। ठीक, अब एक काम करेंगे, सभी को एक तरफ लेके चले आओ चाहो तो, तो क्या आ जाएगा d y d y by d x की पावर थ्री और minus four x y d y by d x, और ये प्लस का एट वाई स्क्वायर हो गया इक्वल टू जीरो, ये आपका हो गया। तो इस हिसाब से ये देखिए क्वेश्चन आपका ठीक है कंप्लीट हो गया है, और इसमें कुछ करना नहीं है यहाँ पर। तो देखिए अगर ये समझ में अच्छे से आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दें। Thank you.